नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं आयरवेदिक नई दिशा शरीर का हर एक अंग हमारे लेम है तपुर्ण मना गया है जैसे कि हम आखों के सारे देख पाते हैं कानों की मदद से सुन पाते हैं ठीक उसी तरह मूं की मदद से हम सब कुछ खाब पी सकते हैं पर बात अगर खाने पीने की हो, तो हमें दातों को कैसे बूल सकते हैं, क्योंकि इसकी मदद से हम सब खुछ काटते और चबाते हैं, आज कल का खानपान ऐसा हो गया है, जिसके कारण हमें दातों की कई परकार की समस्या हो जाती हैं, इसी वज़े से हमारे दातों में कर लेकर आये हैं, जिसे अपना कर आप अपने दातों के कीडे वेदर्द से शुट कर अप्पा सकते हैं, अगर आपके दातु में कीडा लग गया है, तो इसके लिए आपको सबसे पहले लासुन की तीन से इंची तीन चीजों के शायरे से आप अपने दातों के कीड़ोग और दर्द को दूर भगा सकते हैं अब आपको लेसुन की कलिएंगो को बारिक काट लेना है काटने के बाद आपको इसे सांधा नमक डाले और मिला ले ना है सांधा नमके आपने 2-3 चुटकी मिला लेना है अच्छी तरह से मिलाने के बाद आपको दातों में जहां भी दर्द है इसे महां पर अच्छी तरह से रख लीजिए और मुग को बंद रखिए मुग को अपने 3-4 मिनिट तक बंद रखने के बाद जो लार उत्पन होगी उसे नीचे थूख देना है ऐसा करने से दोस्तों आपके दातों का दर्द समात हो जाएगा अगर आपको फिर भी दर्द में रहत नहीं मिल रही है तो इसे नुसके काप दोबारा से इस्तवाल कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों अगर आपके दात में कीड़ा लग गया है तो इसके लिए आपको सरसो का तेल लेना है सरसो का तेल इसे पेष्ट में मिला कर अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और फिर आपको दातों में जहां पर भी कीड़ा लग गया है बुरुस की सहता से दातों पर बुरुस करें और अपने दातों के चारों और अच्छी त्रह से बुरुस को गुमाएं और फिर रस को 3-4 गंटे अपने दातों पर ही लगा रहने दें और फिर अच्छी त्रह से अपने दातों को साफ कर लें इस नुश्के का 3-4 बार आपको प्योग करना है इसके बाद आप देखेंगे कि आपके दातों का दर्द वा कीड़े समाप्त हो गई है और दातों का कीड़ा जाने के बाद ऐसा चीज़ा का सेवन करें जिसे आपको कैल्सियम मिले जिसमे अद इक मातरा में कैल्सियम हो जैसे कि डाल दूद और दही का सेवन करना चाहिए जिसे कारण आपके दातों के छेद जल्दी भर जाएंगे इसनुस्के का इस्तमाल करके आप अपने दातों के कीड़े और दर्द को दूर कर सकते हैं तो यह थी दोस्तों दातों से जुड़े एक महतर पुर्ण जानकरी उमीद करते हैं आपको पसंद आई है अगर पसंद आई है तो कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं नहीं वीडियो में नहीं जानकर के साथ स्वस्त्रे मस्त्रे जै हैं दोस्तों